नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। आज हम देखने वाले हैं हमारी तीसरी कविता सच हम नहीं सच तुम नहीं का रसास्वादन। आज हम इसका करेंगे पद्य विश्लेषण। तो दोस्तों, जो अभी हम देखने वाले हैं इस वीडियो में वो है मुद्दों के आधार पर, यानी कि आपको लिखना है पॉइंट वाइज। आपको कुछ पॉइंट दिए रहेंगे, कुछ मुद्दे दिए रहेंगे, उसके आधार पर आपको करना है। और जितने भी हमारी कविताएं हैं उसमें अधिकतर हमें दिया है अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर मतलब क्या होता है दोस्तों, आपको जो लाइन दिया रहेगा, एक पंक्ति दिया रहेगा, उसको एक्सप्लेन करते हुए पूरी कविता का एक्सप्लेनेशन, पूरी कविता का रसास्वादन लिखना होगा। एक पैराग्राफ में लिखना होगा, उसमें ऐसे पॉइंट डाल के नहीं लिखना होगा। तो चलिए देख लेते हैं रसास्वादन के मुद्दे। तो सबसे पहले रहेगा शीर्षक, यानी कि हमारी कविता का नाम क्या है, टाइटल क्या है। उसके बाद है रचनाकार, यानी कि इस कविता के पोएट कौन है, कवि कौन है, रचनाकार कौन है। उसके बाद है केंद्रीय कल्पना, यानी कि जो हमारी कविता दी है, हमारी जो रचना है, उसके केंद्र में, मध्य में उसकी कल्पना क्या है, उसका भाव क्या है, उसका थीम क्या है। रस अलंकार, यानी कि उसमें कोई रस है या फिर अलंकार है, अगर होगा तो आपको लिखना होगा। प्रतीक विधान, प्रतीक विधान मतलब किसी खास बात को दर्शाने के लिए उसकी की गई तुलना। अब वो तुलना किसी भी चीज़ से की जा सकती है। हम इसका अभी देखेंगे पद्य विश्लेषण, रसास्वादन, तो आप समझ जाएंगे आसानी से। उसके बाद है दोस्तों कल्पना। कल्पना एक बहुत ही महत्वपूर्ण तत्व है रसास्वादन का। तो कल्पना यानी जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं इमेजिनेशन। तो कल्पना के द्वारा लेखक, कवि अपनी कल्पना शक्ति द्वारा असंभव लगने वाली चीज़ को संभव कर दिखाता है। वो ऐसी चीज़ें लिखता है, ऐसी चीज़ें को कविता में हमें ऐड करके दिखाता है जो असंभव है, आम जीवन में वो असंभव है, लेकिन कविता को सौंदर्य प्रदान करने के लिए वो चीज़ें ज़रूरी है। इसलिए कवि अपनी कल्पना शक्ति द्वारा असंभव लगने वाली चीज़ों को संभव कर दिखाता है, कविता में निर्जीव चीज़ों को सजीव कर दिखाता है। उसके बाद है पसंद की पंक्तियाँ तथा प्रभाव, यानी कि कविता की कौन सी पंक्तियाँ, कौन सी लाइन आपको पसंद आई हैं और क्यों आई हैं, उसका कैसे प्रभाव पड़ा आप पर, आपको वो भी लिखना होगा। तो क्यों आई पसंद आपको ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना होगा, दो या एक लाइन में लिख देना होगा। उसके बाद आखिर में है कविता पसंद आने के कारण, ये आपको लिखना होगा, तीन या चार पंक्तियों में लिखना ही होगा कि कविता आपको पसंद क्यों आई है। तो एक कुछ मुद्दे हैं रसास्वादन के। तो आपको अगर प्रश्न आता है रसास्वादन मुद्दों के आधार पर, तो आपको मुद्दे भी दिए रहेंगे जिसके आधार पर आपको कविता का रसास्वादन करना होगा। तो आपको परीक्षा में कुछ ऐसा प्रश्न दिया रहेगा निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर, और जो कविता रहेगी यहाँ पर नवनिर्माण भी हो सकता है, चुनिंदा शेर भी हो सकता है, गुरुबानी भी हो सकता है। तो निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर सच हम नहीं सच तुम नहीं कविता का रसास्वादन कीजिए। तो सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया रचना का शीर्षक, यानी कि इस कविता का नाम क्या है। तो इस कविता का, हमारी तीसरी कविता का नाम है सच हम नहीं सच तुम नहीं। उसके बाद रचनाकार कवि, तो कवि हैं हमारी इस कविता के डॉक्टर जगदीश गुप्त जी।
उसके बाद कविता की केंद्रीय कल्पना, यानी कि कविता के मध्य में कौन सा भाव है, कौन सी बात हमें पता चलती है, इसका थीम क्या है। तो प्रस्तुत कविता में कवि हमें निरंतर आगे बढ़ते रहने, संघर्ष करते रहने और मार्ग में आने वाली रुकावटों की परवाह न करके अपने लक्ष्य की प्राप्ति की ओर अग्रसर होने की प्रेरणा दे रहे हैं। यही इस कविता की केंद्रीय कल्पना है। तो इस कविता की केंद्रीय कल्पना यही है दोस्तों कि हमें हमेशा आगे बढ़ते रहना है, हमें कठिनाइयों का सामना करना है और जितनी भी रुकावटें आएंगी उसकी परवाह नहीं करनी है, सिर्फ हमें आगे बढ़ते ही रहना है। उसके बाद रस और अलंकार, तो इस कविता में कुछ रस और अलंकार नहीं है, इसलिए यहाँ पर आपको सिर्फ कट कर देना है। पांचवा है प्रतीक विधान। तो मैंने आपको प्रतीक विधान बता दिया है कि क्या होता है। प्रतीक विधान में किसी एक खास चीज़ की तुलना, कविता में किसी एक खास चीज़ की तुलना की जाती है किसी दूसरे चीज़ से। तो यहाँ पर दोस्तों क्या तुलना की गई है, इस कविता में संघर्ष का मार्ग त्याग कर नत हो जाने यानी किसी की अधीनता स्वीकार करने वाले व्यक्ति को मृतक के समान हो जाना कहा गया है। कवि ने इस तरह के मृत व्यक्ति के लिए डाल से झड़े हुए फूल का प्रतीक के रूप में उपयोग किया है। तो इस कविता में दोस्तों यहाँ पर प्रतीक विधान ये है कि यहाँ पर एक ऐसे व्यक्ति के बारे में तुलना की गई की गई है, ऐसे व्यक्ति जो संघर्ष का मार्ग त्याग देते हैं और किसी ऊंचे व्यक्ति को, किसी शक्तिशाली व्यक्ति को देखते हैं तो उसके गुलाम बन जाते हैं और सोचते हैं कि हम इसकी अगर जी हुजूरी करेंगे, इसकी हम अगर गुलामी करेंगे तो ये भी हमें अपने साथ ले जाएगा आगे। तो ऐसे व्यक्ति के बारे में बताया गया है यहाँ पर, ऐसे व्यक्ति की तुलना डाली से झड़े हुए फूल के समान की गई है, उसे डाली का झड़ा हुआ फूल कहा गया है। ऐसे व्यक्ति की तुलना की गई है जो अपने से शक्तिशाली व्यक्ति को देखते ही उसकी गुलामी करने लगता है आगे बढ़ने के लिए, अपने स्वार्थ के लिए। उसके बाद है कल्पना। तो यहाँ पर इस कविता में कवि ने विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से, विभिन्न काल्पनिक उदाहरणों के माध्यम से हमें ये बताया है कि जीवन में जो संघर्ष है वही वही एकमात्र सच है। उन्होंने विभिन्न काल्पनिक उदाहरण दिए हैं और हमें ये बात बताई है। सातवां है पसंद की पंक्तियाँ तथा प्रभाव, यानी कि पसंद की पंक्तियाँ कौन सी हैं कविता में से। तो मैंने अपने पसंद की पंक्तियाँ लिखी हैं, आप चाहे तो अपने पसंद की पंक्तियाँ भी लिख सकते हैं, जो कुछ इस प्रकार से हैं। अपने हृदय का सत्य अपने आप हमको खोजना, अपने नयन का नीर अपने आप हमको पोंछना। तो इन पंक्तियों में अपनी समस्याओं को पहचानने और उनका समाधान ढूंढने के लिए बिना किसी सहायता की उम्मीद किए स्वयं कमर कस तैयार रहने की प्रेरणा मिलती है। यानी कि इन पंक्तियों के माध्यम से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपनी समस्याओं को खुद ही सुलझाना होगा, किसी दूसरे के भरोसे नहीं बैठे रहना होगा। अगर हम किसी दूसरे के भरोसे रहेंगे तो वो समस्या सिर्फ समस्या बनती रह जाएगी और बढ़ती जाएगी, वो कभी हल नहीं होगी। इसलिए हमें अपनी आंखों का आंसू खुद ही पोंछना है और खुद ही अपनी समस्याओं का हल ढूंढना है।
तो दोस्तों आखिर में है कविता पसंद आने का कारण। तो कविता क्यों पसंद आई यहाँ पर आपको लिखना है। तो प्रस्तुत कविता में कवि संघर्ष को ही जीवन की सच्चाई मानते हैं, कवि मेहनत को ही जीवन की सच्चाई मानते हैं। सच्चा मनुष्य वही है कवि, कवि के अनुसार जो कठिनाइयों से डरे ना, कठिनाइयों से घबराए ना, मुसीबतों से ना डरे और हमेशा आगे बढ़ता रहे। तो ये इसका उत्तर है दोस्तों। तो दोस्तों जितने मुद्दे हमने देखे कविता के शुरुआत में, इसके शुरुआत में जितने भी हमने आठ मुद्दे देखे हैं, ज़रूरी नहीं कि यही पूछे जाएं। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, इसके अतिरिक्त अन्य मुद्दे भी स्वीकार्य हैं, यानी कि इसके अतिरिक्त अन्य मुद्दे भी पूछे जा सकते हैं, जैसे कि कविता का संदेश, ये भी पूछा जा सकता है परीक्षा में, तो इसलिए उसके लिए भी तैयार रहिएगा। तो यहाँ पर जितने आठ मुद्दे दिए थे हमने उसके आधार पर ही देखे हैं, क्योंकि ज़्यादा करके इन्हीं मुद्दों के बारे में पूछा जाता है। तो बस दोस्तों यही था रसास्वादन इस कविता का, सच हम नहीं सच तुम नहीं। मुझे आशा है कि आपको सारे मुद्दे अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको सारे मुद्दे अच्छे से समझ में आ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, या फिर आपको कुछ भी डाउट है, कुछ समझ में नहीं आया है तो कमेंट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा, आपको आपका उत्तर ज़रूर मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।